Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Shine Tutorial. Myself Bindu Parashar. तो हम जो है एनिमल किंगडम को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हमने उसकी फर्स्ट फाइलम जो थी दैट इज पोरीफेरा, उसको डिस्कस कर लिया है। ठीक है, तो ट्रिक के हिसाब से हमारी जो सेकंड फाइलम आती है वो कौन सी है? ट्रिक क्या थी हमारी? पीसी। पी में पोरीफेरा को हमने डिस्कस कर लिया था, अब जो आएगा दैट इज सिलेंट्रेट, और उसका दूसरा नाम Cnidaria भी है। तो आज जो हम फाइलम फाइलम डिस्कस करने जा रहे हैं that is coelenterate and Cnidaria. तो इस फाइलम के जो है दो नाम क्यों हैं, Cnidaria and Coelenterata. Coelenterata word जो था वो पहले यूज किया जाता था, आज के टाइम पे इसे हम Cnidaria कहते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इसके नाम के अंदर क्या छिपा है। अगर हम बात करें इसकी इंट्रोडक्शन की, तो सिलेंट्रेटा वर्ड जो था, ये जो था मोस्टली हम कहाँ से लेते हैं? ग्रीक से। ठीक है, ग्रीक भाषा से जो है मोस्टली यानी कि ज्यादातर नाम जो है वो रखे गए हैं। ठीक है, तो कोलियन और इंट्रोन, कोलियन का मतलब होता था होलो, होलो मतलब खाली, ठीक है, एंट्रोन मतलब एंटेस्टाइन, यानी कि वो एनिमल्स जिनकी बॉडी के अंदर होलो कैविटी, जैसे कि हमने पोरीफेरा में पढ़ा था, उसमें कैनाल सिस्टम था ना, ओस्टिया था जिसके थ्रू वाटर एंटर करता था, दो उसके पास लेयर्स होती थी, तीसरी थी जो थी मीजो मीजोकाइमा थी। ठीक है, उसमें से वाटर होता हुआ कहाँ जाता था, अंदर जो कैविटी थी उसके अंदर स्पंजोकॉल, उसके अंदर जाता था, ऑसिकुलम के थ्रू उससे बाहर निकल जाता। तो उसमें क्या थी, होलो कैविटी थी। सेम ऐसी ही कैविटी जो है वो हमारे सिलेंट्रेटा के अंदर भी प्रेजेंट होती है। तो उस टाइम पे जब क्लासिफिकेशन हुई होगी तो क्या देखा गया कि इन एनिमल्स के अंदर जो है होलो कैविटी प्रेजेंट है, होलो कैविटी प्रेजेंट है, दैट्स वाई इनका नाम जो था वो क्या रख दिया गया, सिलेंट्रेट्स रख दिया गया। अब इसका नाम जो है Cnidaria क्यों रखा? क्योंकि इसके अंदर जो है कुछ सेल्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें जो है यानी कि जो सिलेंट्रेट्स जो एनिमल्स होते हैं इनके अंदर cnidoblasts और उन्हें हम नाइडोसिस्ट्स भी कहते हैं। ठीक है, ये सेल्स जो है मेनली इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं और इन सेल्स के वजह से ही इनका नाम क्या पड़ा, Cnidaria पड़ा। ठीक है, इस फाइलम का नाम इन सेल्स की वजह से क्या पड़ा, Cnidaria पड़ा। अगर हम बात करें फाइलम सिलेंट्रेटा की। तो इसकी जो नेमिंग की गई थी यानी नाम जो दिया गया था वो दिया गया था रुडोल्फ ल्यूकार्ट के द्वारा 1847 के अंदर। और जो न्यू नेमिंग है यानी Cnidaria, ये नाम जो था बर्थोल्ड हेटस्केच के द्वारा 1888 के अंदर दिया गया था। ठीक है, तो Cnidaria जो है अभी हम वर्ड यूज करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि इसके अंदर जो है वो हमारे पास cnidoblasts और साथ में जो है नाइडोसिस्ट भी उसे कहते हैं, ये सेल्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अगर ग्रीक भाषा के अकॉर्डिंग हम देखें, ग्रीक वर्ड्स हैं ये, ठीक है, तो नाइडिया वर्ड जो यूज किया जाता है that is for stinging, यानी कि डंक मारने वाली कोई चीज या डंक मारने वाला कोई सेल्स जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट होगा। तो अगर हम बात करें Cnidaria, तो उसके अंदर इस तरह से सेल्स निमेटोसाइट्स होते हैं जो कि स्टिंगिंग सेल्स होते हैं। ठीक है, इसी वजह से इसका नाम जो है वो Cnidaria पड़ा है। I hope अब इस फाइलम के नाम को लेकर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन नहीं बचा होगा। ठीक है, नाम समझ में आ गया क्यों रखे गए हैं इसके नाम, क्यों इसको Coelenterata और Cnidaria कहा जाता है। ठीक है, अब देखिए जो हमने बात की कि Cnidaria क्यों कहा जाता है, क्योंकि उसके अंदर क्या होते हैं, cnidoblasts और नाइडोसिट्स प्रेजेंट होते हैं, जिनके अंदर क्या होते हैं, स्टिंगिंग कैप्सूल्स होते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, निमेटोसाइट्स कहते हैं। यही स्टिंगिंग कैप्सूल जिसकी मैं अभी बात कर रही थी, ठीक है, और ये निमेटोसाइट्स जो होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं ऑन the tentacles. अगर हम बात करें हाइड्रा जो है वो हमारे पास इसका सिंपल एग्जाम्पल है, तो इसके बॉडी जो है इस तरह से सबस्ट्रेटम के साथ अटैच्ड होगी और उसके ऊपर क्या होते हैं, इस तरह से टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं, इस तरह से। ठीक है, तो ये जो हमारे पास निमेटोसाइट्स हैं यानी स्टिंगिंग कैप्सूल्स हैं, ये टेंटिकल्स के ऊपर भी प्रेजेंट होंगे, बॉडी के ऊपर भी, लेकिन सबसे ज्यादा मेजोरिटी में ये जो है वो टेंटिकल्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। ये डिफेंस का काम भी करते हैं, एंकरिंग यानी कि चिपकने का काम भी करते हैं, और साथ ही साथ ये जो है वो फूड को कैप्चर करने का काम भी करते हैं। ठीक है, इसको हम बाद में डिटेल में पढ़ेंगे। अभी आ जाते हैं हम इसके हैबिटेट के ऊपर। अगर हम हैबिटेट की बात करें तो जो हमारे पास Cnidaria के मोस्टली मेंबर है, मोस्टली जो कैसे हैं, they are marine. ठीक है, और फ्यू जो होंगे वो हमारे पास किस तरह से होंगे, वो हमारे पास फ्रेश वाटर होंगे। ठीक है, जैसे कि हमारे पास जो थे पोरीफेरा फाइलम के अंदर थे, उसमें भी मोस्टली कैसे थे, मेराइन थे, और कुछ ही स्पीशीज जो थी वो हमारी कैसी होती थी, फ्रेश वाटर के अंदर होती थी। ठीक है, तो फ्रेश वाटर में सबसे कॉमन एग्जाम्पल जो आप कई सालों से पढ़ते आ रहे हैं, that is hydra.
ठीक है, ये हमारे पास फ्रेश वाटर जो है नाइडेरियन होता है। ठीक है, हैबिटेट की बात कर रहे हैं, मोस्टली अक्वाटिक है हमारे पास ये। ठीक है, अक्वाटिक में भी मोस्टली कैसे हैं, मोस्टली हमारे पास ये मेराइन है। ठीक है, उधर जगह कम थी तब दोबारा से लिख रही हूं मैं। ठीक है, मेराइन में अगर हम बात करें तो इसमें आता है हमारे पास एग्जाम्पल ओबेलिया का, ओबेलिया एंड फाइसेलिया। ठीक है, फ्रेश वाटर का हमने क्या बात करी थी, फ्रेश वाटर में क्या था, फ्रेश वाटर में है हमारे पास हाइड्रा। फ्रेश वाटर में कौन है, हाइड्रा है। और दूसरी बात कि जैसे हमने पोरीफेरा में पढ़ा था तो उसमें मोस्ट मेंबर कैसे थे, मोस्टली मेंबर्स कैसे थे, सारे के सारे सिसाइल थे, किसी सबस्ट्रेटम के साथ वो अटैच्ड रहते थे। लेकिन इसमें क्या है, इसमें फ्यू मेंबर्स जो होंगे वो हमारे पास सिसाइल होंगे। सिसाइल में हमारे पास ओबेलिया, साथ में आता है हाइड्रा। ठीक है, और अगर हम फ्री मूविंग की बात करें, जो फ्रीली स्विम करते हैं, फ्री स्विमिंग लिख लेते हैं, फ्री स्विमिंग जो आएंगे हमारे पास, ठीक है, उसमें हमारे पास आ जाएगा फाइसेलिया, ठीक है, और Aurelia, Aurelia that is jellyfish, आपने देखी होगी इस तरह से उसकी स्ट्रक्चर होती है। ठीक है, तो ये हमारे पास कैसी होती है, फ्रीली स्विम करती है वाटर के अंदर, जहां मर्जी जा सकती है, फ्रीली फ्लोटिंग है। ठीक है, जबकि ओविलिया और हाइड्रम जो है वो किसी सबस्ट्रेटम के साथ अटैच रहेंगे और एक ही जगह वाटर करंट के थ्रू इधर उधर झूल सकते हैं, झूम सकते हैं, लेकिन ये कैसे रहेंगे, सेसाइल होंगे और ये हमारे पास फ्री स्विमिंग होंगे। ठीक है, और बात करते हैं जैसे कि अगर हम इनकी बात करें कि इनके अंदर कुछ जो होते हैं वो अकेले रहते हैं, सॉलिटरी। ठीक है, अकेले कौन है, हाइड्रा भाई अकेला रहता है, वो तो मुझे किसी की जरूरत नहीं है, मैं अकेला सरवाइव कर सकता हूं। और कुछ जो हैं वो हमारे पास कॉलोनीज बना के रहते हैं। ठीक है, कुछ मेंबर्स जो है इनके वो हमारे पास कैसे रहेंगे, कॉलोनीज बना के रहेंगे, जिसमें हमारे पास एग्जाम्पल आएगा फाइसेलिया का। ठीक है, एग्जाम्पल है हमारे पास फाइसीलिया। ठीक है, तो हैबिटेट मोस्टली अक्वाटिक है, मेराइन में भी पाई जाती है, कुछ स्पीशीज जो हैं वो हमारे पास फ्रेश वाटर में पाई जाएंगी, सिसाइल भी है, ठीक है, और ये फ्री मूविंग भी है। ठीक है, और साथ में सॉलिटरी यानी अकेले भी रह सकते हैं या फिर ये कॉलोनीज बना के भी रह सकते हैं। नाउ अब बात करते हैं लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की। पोरीफेरा के अंदर क्या थे? लूजली अरेंज सेल थे, वहां पे टिश्यू फॉर्मेशन नहीं हुई थी, ठीक है। तो अब हम इसके अंदर देखते हैं कि लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या रहेगा, सॉरी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो इसमें मोस्टली हमारे पास Cnidaria के अंदर टिश्यू बन जाते हैं, tissue level of organisation, tissue formation हो जाएगी। क्या हो रहा है? ठीक है, टिश्यू ऑर्गेनाइज। अब मोस्टली हमारे पास टिश्यू कैसे होते हैं? हमारे पास एपिथेलियल टिश्यू भी होते हैं, हमारे पास नर्वस टिश्यू भी होते हैं और हमारे पास कनेक्टिव टिश्यू भी होते हैं और मस्कुलर टिश्यू, ठीक है। तो अब जैसे कि पोरीफेरा में हमने पढ़ा था, उस ऑर्गन के अंदर सेंस यानी नर्व सेल्स जो थे वो प्रेजेंट नहीं थे। ये हमारे पास Cnidaria ऐसी पहली फाइलम आएगी जिसके अंदर जो है वो नर्वस टिश्यू प्रेजेंट होगा, नर्वस टिश्यू प्रेजेंट होगा। फर्स्ट फाइलम आ रही है जिसके अंदर नर्वस टिश्यू है, ठीक है। तो सेंसरी इसके अंदर जो है वो ये सेंस कर सकेगा। वैसे तो हमारे पास पोरीफेरा भी था, क्योंकि वो जो था वाटर करंट के थ्रू सेंस तो करता था ना एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को, लेकिन ये जो है जो प्रे प्रीडेटर वगैरह आएंगे उनको भी ये सेंस कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात कि इसके अंदर एक टिश्यू जो है वो प्रेजेंट नहीं होता है, that is connective tissue. Connective tissue is absent in Cnidaria, ठीक है। इसके अंदर जो है कनेक्टिव टिश्यू जो है वो प्रेजेंट नहीं होगा। तो ये था हमारे पास लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि सेल से टिश्यू बन गए हैं इस फाइलम के अंदर, और इसमें जो है वो नर्वस टिश्यू प्रेजेंट होगा, लेकिन कनेक्टिव टिश्यू इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है। अब अगर बात करते हैं symmetry की, ठीक है, अगर बात करें symmetry की तो इस तो इसमें हमारे पास जो है वो symmetry कैसी रहेगी? देखिए होलो कैविटी है, इस तरह से होलो कैविटी है, ठीक है। जब इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास रेडियस प्रेजेंट है, है रेडियस इसके अंदर प्रेजेंट, तो हमारे पास symmetry कैसी होगी? ठीक है, symmetry कैसी होगी? ये हमारे पास रेडियल symmetry होगी। जो रेडियस से टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो रहा है, that is radial symmetry, ठीक है। तो इसमें हमारे पास रेडियल symmetry रहेगी।
ठीक है, और इसमें एक एग्जाम्पल है हमारे पास सी एनिमोन का। ठीक है, इसमें हमारे पास जो होती है बाई रेडियल symmetry जो है वो प्रेजेंट होती है, बाई रेडियल symmetry जो है सी एनिमोन के अंदर हमारे पास जो है वो प्रेजेंट रहेगी। ठीक ना, अब अगर हम बात करते हैं Cnidaria के अंदर बॉडी फॉर्म्स की, तो इसमें हमारे पास टू टाइप्स ऑफ इंडिविजुअल या जॉइड्स जो हैं वो पाए जाते हैं। ठीक है, टू टाइप्स ऑफ इंडिविजुअल्स या जॉइड्स हम इसे कहेंगे। ठीक है, यानी कि दो तरह की बॉडी फॉर्म्स ये शो करता है। एक होती है हमारे पास पॉलिप, दूसरी होती है हमारे पास मेड्यूसा। ठीक है, जो हमारे पास पॉलिप फॉर्म होगी वो इस तरह से, जैसे हाइड्रा का हमने एग्जांपल लिया था ना, सिलेंड्रिकल होगी, एक सबस्ट्रेटम से चिपकी हुई इस तरह से उसके ऊपर टेंटिकल्स प्रेजेंट होंगे। मेड्यूसा, मेड्यूसा जो है वो हमारे पास इस तरह से अम्ब्रेला शेप्ड बॉडी होती है और उसमें टेंटिकल्स इस तरह से नीचे की तरफ को होंगे, उल्टा कर लेगी थी। ठीक है, जो अम्ब्रेला शेप्ड बॉडी होगी वो हमारी मेड्यूसा होगी, और जो हमारे पास सिलेंड्रिकल और के टेंटिकल्स ऊपर की तरफ को प्रेजेंट है that is polyp form. ठीक है, पॉलिप फॉर्म जो है वो हमारे पास सॉलिटरी भी हो सकती है, कॉलोनीज में भी हो सकती है, लेकिन जो मेड्यूसा फॉर्म होती है वो हमारे पास फ्री स्विमिंग होती है और सॉलिटरी होती है, अकेली घूमती रहती है ये। ठीक है, अब ये क्या हो सकता है कि ये दोनों फॉर्म्स जो हैं एक साथ एक ही इंडिविजुअल, यानी कि एक ही इंडिविजुअल अपने लाइफ टाइम में इन दोनों फॉर्म्स को अटेन कर लेता है, या ऐसा भी हो सकता है कि ये जो है वो सिंगल सिंगल, यानी कि कोई ऑर्गेनिज्म पूरी अपनी लाइफ जो है वो पॉलिप फॉर्म में निकाल दे, या कोई अपनी जो है पूरी लाइफ साइकिल जो है या पूरी लाइफ जो है वो अपनी मेड्यूसा फॉर्म में भी निकाल दे। ठीक है, लेकिन कुछ ऑर्गेनिज्म यानी कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो मेड्यूसा से पॉलिप में और पॉलिप से मेड्यूसा में चेंज हो जाते हैं। तो that is known as alteration of generation इसे बोला जाएगा। That is known as alteration of generation. और इसमें ये क्या शो कर रहे हैं, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज हो रहे हैं, तो ये क्या शो कर रहे हैं, पॉलीमॉर्फिज्म। ठीक है, they are showing of generation को मेटाजेनेसिस भी कहा जाता है, मेटाजेनेसिस भी इसे कहा जाता है। तो नाइडेरियन के पास जो है दो बॉडी फॉर्म्स होती है, पॉलिप होती है, मेड्यूसा होती है। पॉलिप से वो मेड्यूसा में भी चेंज हो सकते हैं, मेड्यूसा से पॉलिप में भी चेंज हो सकते हैं। और इसे हम क्या कहते हैं, जब एक ही इंडिविजुअल दो फॉर्म्स में, तो हम उसे पॉलीमॉर्फिज्म कहेंगे। साथ ही इसे कहा जाता है alteration of generation and that is known as metagenesis. जो अम्ब्रेला शेप्ड होगी वो हमारी मेड्यूसा फॉर्म होगी, जो सिलेंड्रिकल और इस तरह से ऊपर की तरफ को टेंटिकल जिसमें प्रेजेंट होंगे वो हमारी जो है। अब बात कर लेते हैं germ layer की। तो जैसे कि पोरीफेरा के अंदर हमने बात करी थी, उसके अंदर क्या थी, दो जर्म्स लेयर्स होती थी। बीच में हमारे पास जो है नॉन सेलुलर पार्ट होता था मीजोचाइम, ठीक है। तो इसमें भी सेम वैसा ही है, लेकिन उसमें क्या होता था हमारे पास कि जिसे हम कहते हैं ना कि डिप्लोब्लास्टिक था, लेकिन ट्रूली डिप्लोब्लास्टिक नहीं थे वो, ठीक है। इसमें हमारे पास जो है वो टू germ layer रहेंगी, टू germ layer प्रेजेंट होगी, that is ectoderm and endoderm, ठीक है। तो ये कैसा होगा हमारे पास, डिप्लोब्लास्टिक और ट्रूली डिप्लोब्लास्टिक रहेगा अब ये हमारे पास, ठीक है। जैसे कि हमने जब स्टार्टिंग में बेसिक characteristics के बारे में जब स्टडी किया था कि एनिमल्स जो को किस तरह से क्लासिफाई किया गया है, ठीक है, तो उसमें हमने क्या देखा था कि हमारे पास इस तरह से जो थी वो एक्टोडर्म बाहर वाली लेयर रहेगी, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या होता था, मिडल लेयर होती थी, लेकिन उसमें जो थे वो कनेक्टिव सॉरी जो सेलुलर अपरेटस था वो यानी सेल्स जो थे उसमें प्रेजेंट नहीं थे। फिर उसके बाद हमारे पास जो थी वो एंडोडर्म आती थी। तो इसमें हमारे पास जो हमने मेसोग्लिया स्टडी किया था, ठीक है, एक्टोडर्म एंडोडर्म के बीच में क्या प्रेजेंट था, मेसोग्लिया प्रेजेंट था। अब जो मेसोग्लिया होगा वो हमारे पास नाइडेरियंस के अंदर जो है वो प्रेजेंट रहेगा, ठीक है। तो इसकी बॉडी वॉल की स्ट्रक्चर हम जो है उसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो उसमें आपको जो है वो क्लियर हो जाएगा, मतलब इजीली क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम जो है वो डिस्कस करते हैं बॉडी वॉल ऑफ नाइडेरियन। मान लीजिए कि जैसे हाइड्रा ही है, ठीक है, इस तरह से उसकी स्ट्रक्चर है, उसके ऊपर इस तरह से टेंटिकल्स प्रेजेंट है, तो हम उसकी बॉडी जो ये वॉल है उसमें से ऐसे छोटा सा पार्ट कट करके फिर उसकी जो है वो स्टडी करते हैं, ठीक है। तो ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये उसी बॉडी वॉल की जो है वो स्ट्रक्चर है, ठीक है।
तो हमने क्या पढ़ा अभी कि हमारे पास जो है वो टू जर्म्स लेयर होती है, एक्टोडर्म है एंडोडर्म, ठीक है। तो इसमें हमारे पास बाहर जो है वो एपिडर्मिस प्रेजेंट रहेगी, ठीक है, बीच में मिजोग्लिया होगी जो कि नॉन सेलुलर लेयर होती है, सेल्स उसमें फ्रीली मूव करते हैं लेकिन सेल से ये बनी नहीं होती है। फिर आती है हमारी जो बात एंडो है, that is gastrodermis, ठीक है, गैस्ट्रोडर्मिस लेयर जो है हमारी इनर लेयर होती है, ठीक है, बाहर वाली हमारी एपिडर्मिस एक्टो लेयर, ठीक है। तो जो हमारी एपिडर्मिस है उसके ऊपर जो है एपिथेलियो मस्कुलर सेल्स जो है मस्कुलेटर प्रोवाइड करवाते हैं, ये इंटरस्टिशियल सेल्स है। इंटरस्टिशियल सेल्स यहाँ जो है आर्कियोसाइट हमने पोरीफेरा के अंदर पढ़े थे, वो कैसे सेल्स थे, टोटीपोटेंट सेल थे, ठीक है। सेम वैसे ही इंटरस्टिशियल सेल्स जो होते हैं हमारे पास Cnidaria के अंदर, ये भी टोटीपोटेंट सेल होते हैं। वॉर्न आउट या जो सेल मर जाते हैं कोई भी सेल, तो ये इनके अंदर एबिलिटी होती है उन सेल्स को फिर से ग्रो करने की, ठीक है। फिर आते हैं निमेटोब्लास्ट। तो मेन हम Cnidaria के अंदर cnidoblasts, ठीक है, और इसमें नाइडोसिस्ट जो है वो साइट्स जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। उसके अंदर क्या था, वो स्टिंगिंग सेल, जो स्टिंगिंग कैप्सूल की हम बात कर रहे थे, निमेटोब्लास्ट, ये जो होता है जब इसके पास कहीं प्रे आ जाता है आसपास, ठीक है, तो उसको पकड़ने के लिए यानी अपने फूड को पकड़ने के लिए ये क्या है, या उसको जो है थोड़ा सा हिप्नोटाइज या फिर उसको पैरालाइज करने के लिए टॉक्सिक जो है वो रिलीज करता है, that is hypnotoxin, ठीक है। हिप्नोटॉक्सिन ये रिलीज करेगा। कैप्सूल से क्या होगा, एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर निकलेगी, फिर वो क्या करेगी, प्रे को जो है उसमें बांध लेगी, बांध लेगी, फिर उसको वो क्या कर देगी, थोड़े टाइम के लिए जो है वो पैरालाइज कर देती है उसमें से जो टॉक्सिन। और ये जो होता है मोस्टली जो स्विमर्स होते हैं, अगर उनको भी जो है अगर, मतलब ये टॉक्सिन लग जाए तो वो भी उनकी बॉडी भी पैरालाइज्ड हो सकती है, इतना जबरदस्त ये टॉक्सिन जो है छोड़ते हैं। लेकिन ये सिर्फ एक ही टाइम के लिए होता है, यानी कि एक बार जो है अगर ये यहाँ से रिलीज हो गया, बाहर चला गया, ठीक है, जब ये दोबारा आएगा वापस इसके अंदर तो ये वापस कॉइल नहीं हो पाता है, ये मर जाता है फिर, ठीक है। फिर इसमें जो है सेंसरी सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं। मेसोग्लिया की अगर हम बात करें तो इसमें जो ये रेड कलर के आपको दिख रहे हैं, ये इसके अंदर नर्व सेल है, फर्स्ट फाइलम है जिसके अंदर नर्व सेल्स जो है वो प्रेजेंट है। फिर आती है हमारे पास गैस्ट्रोडर्मिस लेयर। गैस्ट्रोडर्मिस लेयर में देखिए इसने फूड को जो है कैप्चर करा है, फूड वैक्यूल है इसके पास, ठीक है, जिसमें ये क्या करेगा, अब उसको क्या गैस्ट्रोडर्मिस लेयर के अंदर क्या देखिए डाइजेशन भी हो रही है। डाइजेशन में क्या है, फूड को ये क्या कर रहा है, डाइजेस्ट कर रहा है। अब डाइजेशन जो होती है इसके अंदर वो भी टू टाइप्स में होती है, वो हम आगे भी स्टडी करेंगे, ठीक है। इंट्रासेलुलर भी होती है और गैस्ट्रो कैविटी के अंदर भी ये होती है, ठीक है। फिर इसके अंदर देखिए ये जो हमारे पास सेल्स है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, न्यूट्रिटिव मस्कुलर सेल, या फिर इसको जो है endo muscular cell, endo epithelio muscular cell भी कहा जाता है, ठीक है। ये जो सेल आप देख रहे हैं इस तरह से, ये ये जिसमें फ्लैजिला प्रेजेंट है, ये ये हमारे पास जो है वो सेंसरी सेल्स है, ग्लैंडुलर सेल्स, सूडोपोडियम और इंटरस्टिशियल। इंटरस्टिशियल सेल्स अभी भी हमने स्टडी करा था, ये कैसे टोटीपोटेंट सेल्स जो होते हैं, ठीक है। तो ये जो है ओवरऑल डायग्राम है बॉडी वॉल की, ठीक है। तो यहाँ से आपको जो है इजीली यहाँ से हर एक चीज जो है क्लियर। अब जब से कि हमने मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर इसके अंदर क्या पढ़ा था, जो स्टार्टिंग से हम पढ़ते आ रहे हैं, जिसमें कि इस फाइलम का नाम जो है Cnidaria पढ़ा है, तो cnidoblasts जो इसके अंदर होता है, ठीक है, उसकी स्ट्रक्चर देख लेते हैं। अभी हमने देखा था जो, जो कि हमारे पास एपिडर्मल के ऊपर प्रेजेंट था, ठीक है, निमेटोब्लास्ट था। तो उसकी स्ट्रक्चर अगर हम देखें तो सिंपली इस तरह से स्ट्रक्चर होती है, इसमें न्यूक्लियस होगा, साइटोप्लाज्म, कॉन्ट्रैक्टाइल फाइबर्स, कुछ ही नाम मैंने लिखे हैं यहाँ। ये है कैप्सूल, ठीक है, निमेटोब्लास्ट। इसमें से क्या होगा कि जैसे ही नाइडो, नाइडोसिल है, ओपरक्यूलम है, स्टाइलेट है, जैसे ही इसे लगेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सेंसरी सेल्स अब प्रेजेंट है इसके अंदर, तो इसमें जैसे ही इसको सिग्नल मिलेगा कि कोई प्रे आया है, ये यहाँ से फटाक से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। जब ये यहाँ से बाहर निकलेगा ना, तब इसकी स्ट्रक्चर कैसे होगी, ये जो ओपरकुलम है इसके ऊपर इस तरह से स्ट्रक्चर आएगी, इसके ऊपर स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये स्टाइलेट जो लिखा है ना, ये बाहर आ जाएगा और इससे ये जो थ्रेड क्वाइल्ड है ना इसके आसपास, ये इस तरह से बाहर निकल जाएगा। हाइपोटॉक्सिन जिसकी हम बात कर रहे थे, जो कि फैटल्स होता है स्विमर्स के लिए, और प्रे को जो है वो क्या कर लेता है, कई बार उसको बाइंड कर लेगा या फिर इंजेक्ट कर देगा टॉक्सिन उसके अंदर, हाइपोटॉक्सिन, जिससे वो पैरालाइज्ड हो सकता है, ठीक है। तो ये बहुत ही जो है थोड़ा खतरनाक है, ठीक है। तो इस तरह से इसकी जो है स्ट्रक्चर जो है रहती है। मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ये किसका, नाइडेरियंस का, ओके। बॉडी कैविटी की अगर हम बात करें इसके अंदर, तो बॉडी कैविटी जो होती है नाइडेरियंस की, कोई मेन बॉडी यानी कि अगर हम बोले अलग-अलग है तो अलग-अलग नहीं होती है। इसमें बॉडी कैविटी जो है वो अलग-अलग नहीं होती है, ठीक है। डाइजेशन की अगर बात करेंगे तो डाइजेशन इंटरसेलुलर भी होती है, इंट्रासेलुलर भी होती है। तो डाइजेशन को अभी स्टडी कर लेते हैं।
सो, जैसे कि बॉडी कैविटी की हमने अभी बात करी तो बॉडी कैविटी इसके अंदर क्या होती है, सेपरेट नहीं होती है कोई बॉडी कैविटी, यानी क्लोम इसके अंदर जो है वो प्रेजेंट, सिलोम जिसे हम कहते हैं वो प्रेजेंट नहीं होगा। एक ही ओपनिंग इसके अंदर होती है, माउथ ही होगा, एनस इसमें अंदर प्रेजेंट नहीं होता, यानी मुंह से ही खाएगा, फेशियल मटेरियल भी मुंह से ही बाहर निकलेगा। लेकिन इसमें क्या होता है, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी होती है, ठीक है। कैविटी क्या है, कोलेंट्रॉन गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी है और सिंगल अपर्चर इसके अंदर होगा, यानी माउथ ही प्रेजेंट होगा, एनस इसमें प्रेजेंट नहीं होगा। ये जो गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी है इसी के अंदर जो है कुछ जो है फूड की डाइजेशन हो जाती है, यानी फूड की डाइजेशन इसमें इंटरसेलुलर भी है और इंट्रासेलुलर। इंट्रासेलुलर अभी हमने देखा था पीछे जो बॉडी वॉल की डायग्राम देखी थी, वहां पे हमारे पास जो गैस्ट्रा, सॉरी गैस्ट्रो एपिडर्मिस थी, ठीक है, गैस्ट्रोडर्मिस, उसमें क्या हो रहे थे, वहां पे न्यूट्रिटिव सेल्स प्रेजेंट थे जिसके अंदर फूड वैक्यूल देखी थी ना हमने, तो उन सेल्स के अंदर भी जो है डाइजेशन होती है और गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी के अंदर भी जो है इसकी डाइजेशन होती है, ठीक है। लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम क्योंकि माउथ ही प्रेजेंट है, एनस प्रेजेंट नहीं है, तो डाइजेस्टिव ट्रैक कैसा होगा इसका, इनकम्प्लीट होगा, ठीक है, ये कंप्लीट नहीं है। डाइजेशन कैसी हो रही है, इंटरसेलुलर, कहां, गैस्ट्रो वेस्कुलर कैविटी में और इंट्रासेलुलर, इंट्रासेलुलर ये कहां हो रही है, गैस्ट्रोडर्मिस के ऊपर, ठीक है। तो दो तरह की डाइजेशन जो है इसमें होती है। पोरीफेरा में जो है तो छोटे छोटे जो हमारे पास ऑर्गेनिज्म होंगे वो उन्हीं को खा जाए, लेकिन इसके अंदर जो है क्योंकि हमारे पास, अ, निमेटोब्लास्ट है तो ये क्या कर सकता है, वो थ्रेड से ना ज्यादा लार्जर ऑर्गेनिज्म को भी जो है वो कैप्चर, कैप्चर कर सकता है, यानी पोरीफेरा से थोड़े ज्यादा बड़े ऑर्गेनिजम्स को ये खा सकता है या फूड पार्टिकल्स को खा सकता है, पोरीफेरा से थोड़े बड़े होंगे वो, ठीक है। अब बात करते हैं रेस्पिरेशन की। तो रेस्पिरेशन की अगर हम बात करें तो देखिए पानी के अंदर रह रहे हैं, जनरल बॉडी स्पेस, अ, जो सरफेस है उसके थ्रू ही ये रेस्पायर करेंगे क्योंकि वाटर के अंदर है, ठीक है, वहीं से डिसॉल्व ऑक्सीजन जो है ऑब्टेन कर लेंगे। तो जो रेस्पिरेशन है वो कैसी होगी इसकी, थ्रू बॉडी सरफेस, ठीक है, एक्सक्रीशन की अगर हम बात करें तो स्पंजेस के अंदर क्या था, अमोनिया। सेम इसके अंदर भी जो है अमोनिया जो है एज ए एक्सक्रीटरी मैटर निकलेगा। मोस्टली एक्वाटिक में याद रखिएगा अमोनिया जो होता है वो हाईली टॉक्सिक होता है और वाटर के अंदर जा रहा है तो क्या होगा, क्योंकि अगर सिंपल सी बात है कि अगर वो यूरिया यूरिक एसिड करेंगे तो उसमें तो थोड़ा, लेकिन अमोनिया जो हाईली टॉक्सिक है तो इसको ज्यादा वाटर की जरूरत पड़ती है, ठीक है, तो ज्यादा वाटर इसके एक्वाटिक हैबिटेट के अंदर रह रहे हैं तो उसमें जो है वो डायरेक्टली उसको जो है वो एक्सक्रीट कर सकते हैं। सर्कुलेशन की बात करें तो देखिए कोई ऑर्गन सिस्टम इसके अंदर प्रेजेंट नहीं है तो सर्कुलेशन कैसी होगी, तो जो हमारे पास पार्शली डाइजेस्टेड इंट्रासेलुलर एक्स्ट्रासेलुलर जो फूड इसके अंदर जा रहा है वही जो है आगे जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होता रहेगा, कोई पर्टिकुलर सर्कुलेशन के लिए सिस्टम इसके अंदर नहीं है। स्केलेटन की अगर हम बात करें तो कुछ स्पीशीज ऐसी हैं जैसे कॉरल्स बनाती हैं, रेड कॉरल्स है, ठीक है, तो उसमें जो है कलकेरियस, ठीक है, कलकेरियस स्केलेटन जो है इसके अंदर प्रेजेंट रहेगा, यानी कैल्शियम से बना हुआ जो है वो एंडोस्केलेटन जो है, ठीक है, कुछ स्पीशीज जो जैसे कि गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी है वो भी कई बार जो है वो एंडोस्केलेटन का काम करती है, ठीक है, एक्सोस्केलेटन एंडोस्केलेटन जो है वो प्रेजेंट रहते हैं। एंडोस्केलेटन जो है, सॉरी एक्सोस्केलेटन जो है कॉरल्स के अंदर जो है वो कलकेरियस रहेगा, यानी कि कैल्शियम से बना हो सकता है, ठीक है। Now reproduction की अगर हम इस पे बात करें तो सेक्सेस जो होते हैं इसमें मेल और फीमेल यूनाइटेड भी हो सकते हैं या अलग-अलग भी हो सकते हैं। रिप्रोडक्शन मेनली जो है, जैसे कि हमने पॉलीमॉर्फिज्म इसमें अंदर पढ़ा था कि टू टाइप्स ऑफ फॉर्म्स होती हैं, पॉलिप होती है और साथ में मेड्यूसा होती है। पॉलिप जो है वो सबस्ट्रेटम के साथ जुड़ी होती है, ठीक है, सिलेंड्रिकल फॉर्म होगी और ऊपर से उसके टेंटिकल्स होंगे। हाइड्रा का एग्जाम्पल है हमारे पास, तो हाइड्रा हम जो है कम से कम एट क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। हाइड्रा के अंदर क्या होता है, बडिंग होती है, तो इसमें क्या हुआ, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन रहेगी by budding in the polyp form, जिसमें एग्जाम्पल है हमारे पास हाइड्रा का, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें, जो जितनी भी मेड्यूसा फॉर्म्स हैं उनके अंदर जो है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है, ठीक है। गोनैड्स जो है वो Cnidaria के अंदर प्रेजेंट है, लेकिन उसके अंदर कोई डक्ट प्रेजेंट नहीं होगा। फर्टिलाइजेशन इसके अंदर एक्सटर्नल भी हो सकती है या फिर वो इंटरनल भी हो सकती है, ठीक है। अब हम एडवांस characteristics देख लेते हैं, यानी कि पोरीफेरा से ये किस तरह से एडवांस है, ठीक है।
फीचर क्या रहे पोरीफेरा के अंदर? नर्वस सिस्टम है इसके अंदर प्रेजेंट, नर्व सेल्स प्रेजेंट है, ठीक है। साथ में इसमें टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन होगी, टिश्यू लेवल जो है वो प्रेजेंट है। पहले हमारे पास cellular level of organisation present था पोरीफेरा के अंदर, अब हमारे पास टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे प्रेजेंट है। गोनैड्स हैं लेकिन उनके अंदर जो है वो डक्ट प्रेजेंट नहीं है। इसके अंदर डाइजेस्टिव ट्रैक है, ठीक है, इंट्रासेलुलर और जो है इंटरसेलुलर इसके अंदर डाइजेशन हो रही है, लेकिन बॉडी वॉल पे है, इनकम्प्लीट है वो, बॉडी वॉल प्रेजेंट है वहां पे, ठीक है। देखिए टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, स्टिंगिंग सेल्स प्रेजेंट है, पोरीफेरा में नहीं थे, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक है लेकिन वो बॉन्डेड है by the body wall. Nervous tissue इसके, सॉरी नर्वस टिश्यू नहीं, नर्वस टिश्यू है, ठीक है, और नर्वस सिस्टम इसके अंदर जो है वो प्रेजेंट है। सिंपल गोनैड्स है विदाउट एनी डक्ट, ठीक है। अब हम इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं कौन कौन से हमारे पास सिंपल एग्जाम्पल है जो एनसीईआरटी के अंदर दे के रखे हुए हैं। पास एग्जाम्पल है फाइसीलिया, जिसे पुर्तगीज मैन ऑफ वार, ये ऐसा लगता है समंदर के अंदर तैरता हुआ कि पुर्तगाल के सैनिक जो है ये टोपी पहन के वो जो है वो लड़ाई करने जा रहे हैं, ठीक है। एडम, एडम्सिया जिसे सी एनिमोन भी कहते हैं, ठीक है। पेनिट्यूला सी पेन इसे कहा जाता है। Gorgonia sea fan and Midrania that is brain, brain की तरह जैसे ब्रेन के अंदर जो होता है ना, ठीक है, वैसी स्ट्रक्चर जो है इसकी जो है समवर्ट स्ट्रक्चर जो है ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर इसकी प्रेजेंट होती है, दैट्स वाई इसका नाम ब्रेन कोरल पड़ा है, ठीक है, वैसे इसे मींड्रेनिया कहा जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा फाइलम Cnidaria. नेक्स्ट फाइलम जो है नेक्स्ट वीडियो में जो है नेक्स्ट फाइलम वो क्या आ जाएगी हमारे पास, पीसी था पहले, पीसी पोरीफेरा, सी थे हमारा CNIDARIA, ठीक है। अब हमारे पास जो है सीपीयू, यू की जगह हमने ए किया था, तो फर्स्ट फाइलम कौन सी आती है, सी से हमारे पास टीनोफोरा। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो हम फाइलम स्टडी करेंगे दैट इज टीनोफोरा। तो तब तक के लिए good bye and thank you.